नमस्कार साथियों, मैं अमित आप सभी का amitstudy11 पर स्वागत करता हूं। साथियों, हम लोग पढ़ रहे हैं काउंटिंग फिगर चैप्टर, जिसमें साथियों आज हम लोग पढ़ेंगे रेखाओं को काउंट करना, वृत्तों को काउंट करना और घनों की संख्या को काउंट करना। तो साथियों, अगर आप लोगों को सेशन अच्छा लगे तो सेशन को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो साथियों, चलते हैं आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो साथियों, सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे सीधी रेखाओं की संख्या ज्ञात करना। साथियों, आप लोगों को ये फिगर दिया गया है, इस फिगर में कितनी सीधी रेखाएं हो जाएंगी आप लोगों को बताना है। तो दोस्तों, आप लोगों को ये एक रेखा दी गई है जैसे कि, तो दोस्तों इसको हम लोग एक ही लाइन काउंट करेंगे, यहाँ से यहाँ तक इसको एक नहीं काउंट करेंगे साथियों, इसको पूरी यहाँ से यहाँ तक एक रेखा ही काउंट करेंगे। तो साथियों, इसमें किस प्रकार से हम लोग रेखा को काउंट करेंगे, आइए देखते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम लोग काउंट करेंगे सीधी रेखाओं को। जैसे कि दोस्तों ये खड़ी रेखा है, इसको काउंट करेंगे एक दो, तो यहाँ पर दोस्तों दो खड़ी रेखाएं हो जाएंगी। उसके बाद दोस्तों हम लोग लेटी हुई रेखा को काउंट करेंगे एक दो तीन, तो साथियों इसमें तीन जोड़ लेंगे दो में। उसके बाद दोस्तों हम लोग तिर्यक रेखा को काउंट करेंगे। तिर्यक रेखा दोस्तों कौन है, एक और दो, तो साथियों इसमें दो और रेखाएं हो जाएंगी। तो टोटल कितनी हो जाएंगी दोस्तों इसमें रेखाएं, दो दो चार दो छः। तो दोस्तों इस आकृति में आपकी छः रेखाएं हो जाएंगी। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप लोगों को ये समझ में आया होगा कि हम लोग रेखा को कैसे काउंट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोग करेंगे खड़ी रेखाओं को काउंट, उसके बाद दोस्तों हम लोग लेटी हुई रेखा को काउंट कर लेंगे, उसके बाद साथियों हम लोग तिर्यक रेखाओं को काउंट कर लेंगे। चलते हैं साथियों अगले फिगर पर। अगला फिगर आप लोगों को इस प्रकार से दिया गया है, आप लोगों को बताना है कि इस फिगर में कितनी रेखाएं हो जाएंगी। साथियों वीडियो को पॉज करो और आप लोग कमेंट बॉक्स में बताओ कि कितने इसमें रेखाएं हैं। तो साथियों इस आकृति में कितनी रेखाएं हो जाएंगी। सबसे पहले दोस्तों हम लोग इसमें लेटी हुई रेखाएं काउंट करेंगे, एक दो तीन। साथियों इसमें तीन रेखाएं जो हैं लेटी हुई हैं। उसके बाद दोस्तों हम लोग इसमें तिर्यक रेखा काउंट कर लेंगे, एक दो तीन। दोस्तों तीन इस साइड से तिर्यक रेखा हो गई और साथियों इस साइड से कितनी तिर्यक रेखा होंगी, एक दो तीन। तीन दोस्तों इस साइड से तिर्यक रेखा हो जाएंगी आपकी। तो इस आकृति में कितनी रेखाएं हो जाएंगी, तीन तीन छः तीन नौ। दोस्तों इस आकृति में आपकी रेखाएं हो जाएंगी। साथियों देखते हैं अगला फिगर दिया गया है आप लोगों को, इस फिगर में कितनी रेखाएं हो जाएंगी। तो साथियों ट्रिक हमारी वही रहेगी, सबसे पहले हम लोग लेटी हुई रेखाओं को काउंट करेंगे। दोस्तों एक दो तीन, साथियों इसमें तीन लेटी हुई रेखाएं हैं। उसके बाद दोस्तों देखेंगे इसमें कितनी खड़ी रेखाएं हैं, एक दो तीन। तो साथियों इसमें तीन खड़ी रेखाएं हैं। इसके बाद दोस्तों इसमें हम लोग देखेंगे तिर्यक रेखाएं कितनी हैं। तो दोस्तों एक ये है तिर्यक रेखा और दोस्तों एक ये है दो, इसके बाद दोस्तों तीन चार पाँच छः सात दोस्तों यहाँ पर तो कितनी रेखाएं हो गई, सात तिर्यक रेखाएं हैं साथियों। एक आठ, आठ तिर्यक रेखाएं हैं दोस्तों और आठ छः चौदह दोस्तों इसका आंसर आ जाएगा। इस आकृति में कितनी रेखाएं हैं? चौदह रेखाएं हैं दोस्तों। साथियों उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को समझ में आया होगा कि हम लोग सीधी रेखाओं को कैसे काउंट करते हैं। तो साथियों चलते हैं अब हम लोग देखते हैं कि वृत्त की संख्याओं को कैसे हम लोग काउंट करेंगे। तो दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर ये वृत्त दिए गए हैं, इनको काउंट करना है कि इसमें कितने वृत्त हैं। तो साथियों करना क्या है, आप लोगों को सबसे पहले नंबरिंग कर लेना है कि कितने वृत्त हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। तो दोस्तों इसमें दस ही वृत्त हैं, तो यहाँ पर दोस्तों आपके दस वृत्त हो जाएंगे। इसके बाद दोस्तों आपको अगली आकृति दी गई है, इसमें आप लोगों को बताना है कितने वृत्त हैं। तो दोस्तों हमको देखना है कि एक वृत्त के अंदर कितने वृत्त हैं, एक, दो, तीन। तो दोस्तों एक वृत्त के अंदर तीन वृत्त हो जाएंगे, तो तीन यहाँ पर होंगे, तीन तीन छः, तीन नौ, तीन बारह, तीन पंद्रह, तीन अठारह। तो साथियों यहाँ पर आपके अठारह वृत्त हो जाएंगे। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप लोगों को वृत्त काउंट करना भी समझ में आया होगा। तो दोस्तों चलते हैं यहाँ पर देखते हैं दोस्तों घनों की संख्या को कैसे हम लोग काउंट करते हैं। तो साथियों आप लोगों को ये फिगर दिया गया है, इसमें आप लोगों को बताना है कि घनों की संख्या कितनी हो जाएगी। तो साथियों हम लोग इसको नंबरिंग करते हैं, देखते हैं कि दोस्तों ये कितने मंजिल इमारत है। एक मंजिल है दोस्तों। ये कितने मंजिल है? दो मंजिल है। ये कितने मंजिल है साथियों? एक ही मंजिल है। इस पर हम लोग नंबरिंग कर लेते हैं। उसके बाद नंबरिंग करके इसको हम लोग जोड़ लेंगे, एक दो तीन एक चार। तो दोस्तों इसमें कितने घन हैं? चार घन हो जाएंगे। इसी प्रकार दोस्तों इसको भी हम लोग काउंट करेंगे। सबसे पहले दोस्तों देखेंगे जो दोस्तों ये है, ये तो एक ही मंजिल इमारत है, ये दोस्तों दो मंजिल इमारत हो जाएगी। ये कितने मंजिल इमारत है साथियों? एक दो तीन, तीन मंजिल ये इमारत है दोस्तों। ये दो मंजिल इमारत है, ये एक मंजिल है, ये एक मंजिल है। साथियों ऐसे नंबरिंग करके अब हम लोग इसको काउंट कर लेंगे, एक दो तीन, दो पाँच, दो सात, तीन दस। तो दोस्तों इस आकृति में आपके दस घन हो जाएंगे। तो साथियों उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को घन को काउंट करना भी समझ में आ गया होगा। तो साथियों अगर आप लोगों को सेशन अच्छा लगा हो तो सेशन को लाइक और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही साथ दोस्तों आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि आप लोगों को अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद साथियों।